हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से हमारे चैनल पे आप सबका स्वागत है। आज मैं आपको दो क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ। एक ये क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन ये है। बेसिकली आप देखिए इन दोनों क्वेश्चन में सिमिलैरिटी क्या है कि आपका आपको मैक्सिमम ऑफ एफ टी निकालना है और बेसिकली टी जो है वो एक्स पे डिपेंडेंट है। बेसिकली जो इंटरवल है वो वेरी कर रहा है और आपको मैक्सिमम एफ टी निकालना है। एक फंक्शन आपको दिया हुआ है जहाँ से आप जी एक्स निकालना चाहते हो। दो क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन uh, मैं कुछ बच्चों को ऑलरेडी करवा चुका हूँ, तो uh, कुछ uh, कईयों को डिफ़िकल्टी आई थी अंडरस्टैंडिंग में। So I have developed a simpler approach to solve this, है ना, थोड़ा ईजी वे में इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं। तो शुरू करते हैं, दोनों क्वेश्चन करेंगे। ये वाला कंपैरेटिवली ईजी है, वो वाला जो सेकंड वाला वो थोड़ा सा कंपैरेटिवली लेंदियर है। तो हमें जी एक्स तक निकालना है। मान लीजिए we want to identify the function g x, ठीक है। तो एफ टी आपके पास है। आप सबसे पहले एफ टी का ग्राफ बनाएंगे। ऐसे सिनेरियो में क्या करेंगे, आप एफ टी का ग्राफ बनाएंगे। तो ये आपको एफ टी दिया हुआ है, तो इसका ग्राफ बनाना बड़ा आसान है। मॉडुलस अगर आपको खोलने आते हैं तो आप इसका ग्राफ ईजिली बना सकते हैं। तो लेट मी ड्रॉ that. तो आप देखिए अगर दो क्रिटिकल पॉइंट आ रहे हैं, एक जीरो आ रहा है और एक क्रिटिकल पॉइंट आपका वन आ रहा है, तो जीरो के पीछे दोनों मॉड जो हैं वो माइनस से खुल जाएंगे। तो minus t minus t plus one, so basically this is one minus two t. ये कब है? जब टी की वैल्यू लेस देन ज़ीरो है। और अगर टी की वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में है, ठीक है, ज़ीरो से वन के बीच में, उस सिनेरियो में आप देखिए पहले वाला मॉड तो प्लस से खुल जाएगा, लेकिन दूसरे वाला मॉड जो है वो माइनस से खुलेगा और ये यहाँ पे प्लस आ जाएगा, तो वैल्यू कांस्टेंट हो जाएगी। और जब आपका t greater than equal to one है तो उस सिनेरियो में दोनों मॉड प्लस से खुल जाएंगे, तो टू टी माइनस वन आपके पास फंक्शन बन जाएगा। तो ये आपका एफ टी का फंक्शन है। इसको मैं प्लॉट कर लेता हूँ। वन माइनस टू टी जो है वो कुछ ऐसी लाइन बनेगी, ज़ीरो पे वैल्यू वन आएगी, उसके बाद ये कांस्टेंट रहेगा वन तक और इसके बाद फिर वैल्यू बढ़ेगी, ठीक है। तो ये हमारा हो गया, दिस इज़ एफ टी. अब आप देखिए आपको जी एक्स फंक्शन निकालना है। जी एक्स फंक्शन का सेकंड पार्ट वो क्लियर है कि एक्स वन से टू के बीच में थ्री माइनस एक्स है। मेन है एक्स जीरो टू वन। अब आप देखिए जब एक्स जीरो टू वन जा रहा है तो टी की वैल्यू जो है वो वेरी कर रही है। तो एक्स आपका कहाँ से कहाँ तक जा रहा है, वो जीरो से वन जा रहा है। अब अगर आप एक्स जीरो को पिक करते हैं, सबसे पीछे वाला पॉइंट देखते हैं, तो एक्स जीरो के लिए टी की जो मिनिमम वैल्यू है वो माइनस वन आ रही है, है ना। टी की मिनिमम वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस वन। मतलब आपका जो इंटरवल है वो माइनस वन से स्टार्ट होगा और एक्स जीरो के लिए बेसिकली वो माइनस वन से लेके जीरो तक जाएगा, है ना।
तो यहाँ पे क्या करने का, सिंपल चीज़ एक देखना है, एक ऐसे आप कह लीजिए कि एक रेक्टेंगल सा बना लिया या एक स्केल बना लिया ऐसा, ठीक है। तो बेसिकली क्या है, ये स्केल जो है ना ये मूव करने वाला है, this scale is going to move. अब ये सारा स्केल जिस तरह से भी मूव करेगा, ये स्केल, ये जो स्केल है ना, ये आगे आगे मूव करेगा और मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू, मतलब जैसे भी हम निकालना चाहते हैं, यहाँ पे मैक्सिमम निकालना तो वो हम निकाल सकते हैं। देखिए एज लॉन्ग एज आप देखिए कि ये स्केल यहाँ पे चल रहा है आगे, तो ये स्केल की जो लेंथ है वो वन यूनिट है ना, ये आप देख सकते हैं, the length of the scale is one unit because zero डालने पे ये पीछे वाला जो पॉइंट है वो माइनस वन आ रहा है और आगे वाला पॉइंट जो है वो जीरो आ रहा है, ठीक है। तो अब एज लॉन्ग एज इसका जो पीछे वाला पार्ट है वो यहाँ तक रह रहा है जीरो तक, है ना। पीछे वाला पार्ट कौन सा होगा, मतलब एक्स माइनस वन, ये पीछे वाला पार्ट है एक्स माइनस वन। तो एक्स माइनस वन अगर जीरो के बराबर या उससे छोटा है तो आपका जो एफ एक्स का जो एफ टी का मैक्सिमम वैल्यू है वो पीछे वाले पार्ट से ही आ रहा है, वो f of x minus one पे ही आ रही है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप एक्स इक्वल टू जीरो के लिए चेक करते हैं तो एक्स इक्वल टू जीरो पे टी की वैल्यू माइनस वन से जीरो में जाएगी और फंक्शन मैक्सिमम कब होगा, फंक्शन माइनस वन पे मैक्सिमम होगा। तो एक्स माइनस वन पे फंक्शन आपको मैक्सिमम वैल्यू देने वाला है। तो यानी कि x less than equal to one के लिए आपका एक ही फंक्शन बनेगा, that is f of x minus one, और f of x minus one वो इस ब्रांच में जाएगा। अब इस ब्रांच की इक्वेशन कितनी है, वो वन माइनस टू टी है। तो f of x minus one मतलब कितना बन गया, one minus two times x minus one आ गया। तो that is nothing but three minus two x. तो बस ये जो मैक्सिमम ऑफ एफ टी लिखा है तो उसकी जगह ये फंक्शन आ जाएगा आपका ये। तो जी एक्स दिखने में कैसा दिखेगा, जी एक्स दिखने में कुछ ऐसा दिखेगा, three minus two x and three minus x, ये तो एक्स वन से टू के लिए और ये एक्स जीरो टू वन के लिए। देखो इसको दोबारा देखने से पहले, मान लो आपको समझ में नहीं आया, इसको दोबारा देखने से पहले क्या करो, अगले वाला क्वेश्चन देखो, फिर इसको दोबारा देख लेना अगर ना समझ में आए तो। एक बार देखो ये थोड़ा सा बड़ा है, तो इसको क्या करते हैं, सबसे पहले ये एफ टी को प्लॉट करना हमें, तो एफ टी के तीन क्रिटिकल पॉइंट्स आएंगे। आई होप आपको मॉडुलस को खोलना आता है, मैं अब उस पर एनर्जी नहीं <laughs> लगाऊंगा। तो देखिए माइनस वन से आ, पीछे और जीरो और वन, तीन क्रिटिकल पॉइंट आए, माइनस वन, जीरो और वन। तो माइनस वन से पीछे अगर आप देखेंगे तो तीनों ही मॉड नेगेटिव से खुल जाएंगे ना, all the three mods will open with a negative sign. तो आप देखिए आपके पास इक्वेशन कैसी बनती है, मैं यहाँ पे बना के दिखाता हूँ। माइनस टी प्लस वन, ये भी माइनस से खुला तो प्लस टी, और ये माइनस टी माइनस वन। तो यहाँ पे आप देखिए एक टी एक टी से कट गया, वन और तो माइनस टी आ गया, ठीक है। This is the equation that you have got. तो ये ऐसे करके आएगा माइनस टी और माइनस वन पे वैल्यू वन हो जाएगी, ठीक है, ये वैल्यू वन है। उसके बाद आप देखिए वन से जीरो में, वन से माइनस वन से जीरो में सॉरी, तो पहले वाला तो अभी भी नेगेटिव से खुलेगा, दूसरे वाला भी नेगेटिव से खुलेगा और तीसरे वाला अब प्लस से खुल जाएगा।
तो यहाँ पे एक टी और एक टी कटा तो टी प्लस टू आ गया, ठीक है, कितना आ गया, टी प्लस टू। तो ये चलेगा ऐसे, जीरो पे वैल्यू ये टू दे देगा। उसके बाद जीरो टू वन में पहले वाला मॉड जो है वो अभी भी नेगेटिव से खुल रहा है, लेकिन जो दूसरे वाला मॉड है वो अब प्लस से खुल जाएगा और तीसरे वाला मॉड पहले से प्लस से खुल रहा है। तो इस बार आपके ये और ये दोनों कट गए, तो आपके पास आया माइनस टी प्लस टू, ठीक है, माइनस टी प्लस टू। तो ये वैल्यू कुछ ऐसी आ जाएगी और वन डालने पे आ, ये आपको वन दे देगा, तो बिल्कुल ऐसे सिमेट्रिकल आएगा। उसके बाद सारे मॉड प्लस से खुल जाएंगे, तो t minus one minus t plus t plus one. I hope mod खोलने आते हैं आपको, तभी आप मतलब इस लेवल का क्वेश्चन देख रहे हैं। तो ये आपके पास आ गया टी, ठीक है जी। तो ये आपका डब्ल्यू बन गया। ये किसका ग्राफ है, ये एफ टी का ग्राफ है। अब मैक्सिमम की बात करनी है। आप देखिए आपको इंटरवल दिया है माइनस थ्री बाई टू से देखना है, माइनस थ्री बाई टू से लेके फाइव तक का एक्स आपको दिया है मान लीजिए। तो माइनस थ्री बाई टू जब आप डालेंगे तो माइनस हाफ से स्टार्ट होगा, इतनी बात पक्की है। और वन यूनिट का आपका आ, ये जो बार है वो रहेगा ना, क्योंकि माइनस थ्री बाई टू डालेंगे तो इधर हाफ तक जाएगा। तो ये जो बार है आपका वो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और हाफ तक जा रहा है। अब देखिएगा ज़रा ध्यान से, माइनस हाफ से लेके हाफ तक। अब आप इसको आगे पीछे करिए तो आप देखेंगे अगर आपके बार में ये वाला पॉइंट आ रहा है तो मैक्सिमम वैल्यू वही हो रही है। और वो कब तक आएगा, वो तब तक आएगा जब तक पीछे वाला पार्ट जीरो तक नहीं पहुंच जाता। यानी कि as long as x plus one is less than equal to zero, आपको मैक्सिमम वैल्यू जो मिलने वाली है वो एफ ऑफ जीरो पे मिलने वाली है। देखते हैं तो x plus one less than equal to minus one आ गया, यानी कि, है ना। तो बड़ा किससे था, हमने शुरू कहाँ से किया था, हमने माइनस थ्री बाई टू से शुरू किया था। तो माइनस थ्री बाई टू से लेके माइनस वन तक आपको मैक्सिमम वैल्यू कितनी मिलने वाली है, वो एफ ऑफ जीरो पे मिलने वाली है। अब एफ ऑफ जीरो की कितनी वैल्यू है, एफ ऑफ जीरो के लिए आप देखिए यहाँ पे हमें ऑलरेडी दिख रहा है कि वैल्यू टू है, तो ये आ गया टू। तो अगर मैं इसका प्लॉटिंग भी करूँ तो साथ साथ में तो ऐसा ग्राफ बनता दिखाई देगा आपको। ये मैं फाइनल जी एक्स का ग्राफ बना रहा हूँ, तो माइनस थ्री बाई टू से लेके माइनस वन तक आपकी वैल्यू जो है वो टू है। ये कौन सी वैल्यू है, ये टू के कॉरस्पॉन्डिंग है। अब आगे देखिए, जैसे ही ये बार यहाँ से थोड़ा आगे जाएगा, ये वाला बार अगर मैं दिखाऊं आपको तो ये वाला बार जो है ये आगे बढ़ेगा, यहाँ तक आ जाएगा, जैसे जीरो और वन के बीच में है। अब एज लॉन्ग एज ये जीरो और वन के बीच में है और ये थोड़ा थोड़ा आगे मूव करेगा यहाँ तक, है ना, तो आगे मूव करता है अगर ये, तो let me change the colour as well. तो जब ये इस पोजीशन पे आएगा, ये वाली लास्ट पोजीशन है, ये वाली, ये थ्री बाई टू तक, आप देखिए यहाँ, यहाँ पे दोनों की वैल्यू सेम हो जाएगी, हाँ ये दोनों सेम ही है, ठीक है। तो हाफ पे और थ्री बाई टू पे दोनों की वैल्यू कितनी हो जाएगी, सेम हो जाएगी। In fact the value is going to be three by two, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट। अब आप देखिए यहाँ तक अगर बार इसके बीच में है, मान लीजिए यहाँ पे है आपका ना वन यूनिट लेंथ का है, तो अगर इसके बीच में भी है तब भी पिछले पॉइंट पे मैक्सिमा आ रहा है। जैसे जैसे बार आगे जाएगा वैसे वैसे ये मैक्सिमा गिरेगा और यहाँ तक गिरेगा, इससे नीचे नहीं गिर सकता, ठीक है। तो मैक्सिमा इसी लाइन पे रह रहा है और पीछे वाले पॉइंट पे, पीछे वाला पॉइंट मतलब देखिएगा सबसे पहले तो यहाँ पे x प्लस वन जो है हमारा जो पीछे वाला पॉइंट है वो कहाँ तक जा सकता है, वो हाफ तक जा सकता है, हाफ से आगे नहीं लेके जाना। तो यानी कि x की वैल्यू माइनस हाफ से जब भी कम होगी तो पीछे वाले पॉइंट पे आपको मैक्सिमम मिलेगा, मतलब f of x plus one पे पीछे वाले पॉइंट पे आपको मैक्सिमम मिलेगा। F of x plus one इसमें डालना है, तो ये ब्रांच कौन सी है, ये वाली ब्रांच कौन सी हुई उसमें डाल दीजिए। ये वाली ब्रांच आप देखिए ये इसको रिप्रेजेंट कर रहा है minus two plus T minus T plus two को, तो वहाँ पे एक्स प्लस वन डाल दीजिए, तो वो कितनी वैल्यू आ जाएगी, minus of x minus of one plus of two, तो that is basically one minus x. ये कौन सा ग्राफ बन गया, ये वन माइनस एक्स का ग्राफ बन गया, ठीक है। कब से कब तक, माइनस वन से आगे और माइनस हाफ से पीछे, तो माइनस वन से माइनस हाफ के बीच में आ, ये ऐसे ग्राफ आ जाएगा वन माइनस एक्स का, ठीक है, वन माइनस एक्स का ये माइनस हाफ। अब आप देखिए जब आप इसके आगे बढ़ेंगे, अब ये बार को आप और आगे लेके जाइए, इस बार को आप आगे ले जाइए, मान लो आपने बार यहाँ कहीं पे बना दिया इधर, तो ऑब्वियस ही बात है कि इसके बाद ये वाले पॉइंट जो है वो मैक्सिमा देने लग जाएंगे ना। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको बना के दिखाऊं किसी कलर से, लेट्स से ग्रीन कलर से, मान लीजिए आपने बार यहाँ पे बना दिया वन यूनिट का, तो अब ऑब्वियस ही बात है कि आपका जो मैक्सिमा होगा वो इस पॉइंट पे होगा, मतलब आगे वाले पॉइंट पे चला जाएगा मैक्सिमा ना। अब the forward point is going to give you the maxima. जब भी आप एक्स बेसिकली ये जो पीछे वाला पॉइंट आपका, मतलब आप कह लीजिए कि x की वैल्यू अगर greater than equal to minus half होगी तो आपको मैक्सिमा कहाँ पे मिलने वाला है, f of x plus two पे मिलने वाला है। और वो किस में जाएगा, वो इस ब्रांच में जाएगा, और ये ब्रांच कौन सी है, वो टी वाली ब्रांच है। तो basically this is t plus two, तो ये वैल्यू आपको, या फिर आ, उसी में डाल दिया तो एक्स प्लस टू है ना, एक्स प्लस टू, तो आपको इसके आगे कौन सा ग्राफ मिलने वाला है, एक्स प्लस टू वाला ग्राफ मिलने वाला है इसके आगे। तो एक्स प्लस टू वाला ग्राफ कैसे चलेगा, वो कुछ ऐसा आ जाएगा, जीरो डालेंगे तो टू आएगा, तो ऐसे करके आएगा फिर एक्स प्लस टू वाला ग्राफ, और ये फाइव तक चलेगा ऐसा, फाइव तक, हाँ, क्योंकि फाइव के बाहर तो हमें देखना ही नहीं है। तो ये आपका फाइनल ग्राफ हो जाएगा माइनस थ्री बाई टू से लेके फाइव तक, माइनस थ्री बाई टू से लेके फाइव तक का ये पर्टिकुलर ग्राफ आपका नए जी एक्स फंक्शन का बनेगा। देखिए इसको समझने के लिए थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग हमें बढ़ाना पड़ेगा अपना, तभी हम समझ सकते हैं। देखो वो जो बार है ना वो मूव कर रहा है, वो एक यूनिट लेंथ का एक बार बना है, तो उसके शुरू वाले या आखिरी वाले पॉइंट पे आपको मैक्सिमम मिल रहा है। कई कई बार जैसे यहाँ पे बीच में भी मिल गया आपको, you have got the maximum here here itself है ना, यहाँ पे मिला आपको टू पे। तो एज लॉन्ग एज ये बार इस पॉइंट को इंक्लूड कर रहा है तो आपको एफ ऑफ जीरो पे मैक्सिमम वैल्यू टू मिलेगी, जो कि ये वाला इंटरवल था माइनस थ्री बाई टू से लेके माइनस वन का एक्स का, ठीक है।
और उसके कॉरस्पॉन्डिंग देखो टी का इंटरवल उसके कॉरस्पॉन्डिंग डिसाइड होता है, है ना। अब जैसे जैसे आपने इस बार को आगे मूव कराया, तो जैसे बार आपका इस इंटरवल में है तो ये पीछे वाला पॉइंट आपको मैक्सिमम मिलेगा। फिर इसके बाद जब आपका बार यहाँ पे टिका हुआ है हाफ से लेके थ्री बाई टू के बीच में, अब दोनों एंड पे आपको सेम वैल्यू मिल रही है, हाफ पे भी थ्री बाई टू पे भी, किसी पे भी चेक कर लीजिए। लेकिन उसके बाद जैसे ही आप बार को थोड़ा सा भी आगे शिफ्ट करते हैं तो आगे वाले पॉइंट पे आपको मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी, you will get the maximum value at the forward point, ठीक है। और ये डिपेंड करता है ग्राफ टू ग्राफ ना, ऐसे और कोई भी ग्राफ हो सकता है, एफ टी का ग्राफ कुछ भी हो सकता है, तो जैसा भी एफ टी का ग्राफ होगा आपको उस हिसाब से एनालाइज करना पड़ेगा। और ये जो इंटरवल बनेगा तो इंटरवल के किसी एक पॉइंट पे या बीच के एक पॉइंट पे आपको मैक्सिमम मिलेगा। तो जहाँ जहाँ पे नेचर चेंज होगा, जहाँ जहाँ पे मैक्सिमम वैल्यू चेंज होगी, वहाँ वहाँ पे आपको इंटरवल को ब्रेक करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे मैंने तीन जगह पे ब्रेक किया, यहाँ पे जैसे माइनस थ्री बाई टू से लेके माइनस वन का एक इंटरवल, माइनस वन से माइनस हाफ का एक इंटरवल, और फिर हाफ से लेके आगे तक का इंटरवल सेम है, वो वैल्यू आपको हमेशा f of x plus two पे मिलेगी, मतलब फॉरवर्ड पॉइंट पे ही मिलेगी। तो बेसिकली जहाँ पे भी फंक्शन इंक्रीज डिक्रीज करेगा ना, तो वहाँ नेचर इसका चेंज हो जाएगा। ओके, तो ये आज का टॉपिक था, आई होप आपको समझ में आया। कोई भी डाउट हो तो feel free to ask in the comment section, और फिर हम और क्वेश्चन लेके आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे।